अब हम लोग पढ़ेंगे muscle contraction, physiology of muscle contraction की एक और थ्योरी, जिसे स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी भी कहते हैं। ठीक, ये जो थ्योरी है ये स्केलेटल मसल्स के मॉलिक्यूलर लेवल पर होती है। ठीक, तो जो फिलामेंट्स पाए जा रहे हैं मसल फाइबर में, ठीक है, जैसे एक्टिन और मायोसिन, ठीक है, उनकी स्लाइडिंग की वजह से जो मसल कॉन्ट्रैक्शन हो रही है वो इसमें हम लोग पढ़ेंगे। ठीक, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो मसल कॉन्ट्रैक्शन है वो किसके कारण होती है? जो मसल फाइबर्स की लेंथ है, ठीक, उनकी शॉर्टनिंग के कारण होती है, ठीक, उनकी मसल फाइबर्स की स्लाइडिंग के कारण होती है, ठीक, और जो फिलामेंट्स है उनके एक दूसरे के ऊपर स्थित होने के कारण होती है। ठीक, तो जो हमारा ये अपरेटस बना होता है बैंड्स का, ठीक, जो ये बैंड है, बैंड कौन से हैं? ठीक, बैंड कहाँ पर पाए जा रहे हैं? बैंड पाए जा रहे हैं सार्कोमेयर पर। ठीक, ये बैंड कौन से हैं जिनको मायोफिलामेंट कहते हैं, जैसे एक्टिन और मायोसिन के ये बैंड हैं जो एक दूसरे के ऊपर लगे होते हैं। ठीक, इन्हीं के स्लाइडिंग की वजह से जो रेस्पॉन्स हो रहा है उसी के द्वारा कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है। तो बैंड कितने प्रकार के हैं? इनको पांच हिस्सों में बांटा गया है। पहला है आई बैंड, ये एक्टिन फिलामेंट का होता है। ठीक, दूसरा है ए बैंड, ये मायोसिन फिलामेंट का होता है। तीसरा है एच बैंड, ठीक, ये मायोसिन फिलामेंट का होता है। ठीक, और इसमें ए बैंड भी पाया जाता है। ठीक, एच बैंड जो है मायोसिन फिलामेंट का होता है, लेकिन इसमें ए बैंड भी पाया जाता है और इसमें ओवरलैपिंग नहीं होती है। चौथा है जेड लाइन, ये एक्टिन फिलामेंट का होता है, सार्कोमेयर के बीच में होता है, दो सार्कोमेयर के बीच में होता है। ठीक, इनको अल्फ, ये किसके द्वारा मीडिएटेड होता है, यानी इनको किसके द्वारा प्रोत्साहन मिलता है? वो मिलता है अल्फा एक्टिनिन प्रोटीन के द्वारा। पांचवा है एम लाइन, ठीक, ये किसके बीच का कनेक्शन होता है? ये मायोसिन फिलामेंट, मायोसिन प्रोटीन के जो फिलामेंट होते हैं उनके बीच का होता है। ठीक, ये किसके द्वारा प्रोत्साहित होते हैं? ये होते हैं एम प्रोटीन के द्वारा प्रोत्साहित, जैसे मायोमेसिन प्रोटीन कहा जाता है। ठीक, अब हम लोग डायग्राम देख रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पर M line, M line, M line है, ठीक, फिर ए बैंड है, फिर जेड है, फिर ए है, फिर जेड है, फिर ए है और फिर एच लाइन है। ठीक, तो इन्हीं के, इन्हीं के ऊपर ये जो बैंड और ये जो लाइन है, इन्हीं के ऊपर स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी निर्भर करती है। ठीक, ए बैंड देख रहे हैं, फिर आई बैंड है, ए बैंड है, फिर आई बैंड है। ठीक, तो ये चीज़ आपको देखनी है, ये आपको डायग्राम बनाना होगा। अब आते हैं हम लोग इसमें स्टेप क्या फॉलो होते हैं। ठीक, स्टेप फॉलो ये होते हैं कि जो मायोसिन का हेड है, ठीक, वो एटीपी बाइंडिंग साइट पे जाकर के चिपक जाता है। ठीक, और एटीपीएज एंजाइम के द्वारा एटीपी का हाइड्रोलाइसिस होने लगता है। ठीक, एडीपी से जब एटी में कन्वर्जन होता है तो एनर्जी रिलीज़ होती है और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट होता है। ठीक, ये जो एनर्जी रिलीज़ हो रही है इसके कारण मायोसिन जो क्रॉस ब्रिज होता है उसमें मूवमेंट होती है। ठीक, कैसे होती है? इनवर्ड होती है। कहाँ पर होती है? एच जोन में, यानी एच लाइन में। ठीक, इसके कारण क्या होती है? हमारी मसल शॉर्ट होती है, यानी सुकड़ती है। ठीक, इस पूरे क्रिया को कहा जाता है पावर स्ट्रोक। ठीक, जब हमारी मसल सुड़क मतलब सुकड़ जाती है, यानी छोटी हो जाती है सुकड़ करके, तो क्या होता है, जो हमारी एटीपी होती है वो सिंथेसाइज हो जाती है। ठीक, और एटीपी जो है एडीपी से एटी सिंथेसाइज हो जाती है, कहाँ पर? मायोसिन मॉलिक्यूल में। ठीक, जब मायोसिन मॉलिक्यूल में एटीपी हो जाती है, पूरी तरह से हो जाती है, जब एनर्जी अवेलेबल हो जाती है, तो उसके बाद जो कैल्शियम आयन होते हैं वो जो है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा रिलीज़ होते हैं। कहाँ पर रिलीज़ होते हैं? मायोसिन क्रॉस ब्रिज पर। ठीक, और कहाँ पर जाकर के डिटैच होते हैं? एक्टिन रिसेप्टर पर। ठीक, जब ये जाकर वहाँ पे चिपक जाते हैं, जब वहाँ से रिलीज़ हो जाते हैं, फिर उसके बाद ये क्या करते हैं, वहाँ से रिलीज़ हो जाते हैं, ये रिलीज़ होकर के जो है कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करते हैं, कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करते हैं। और जब सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बंद हो जाती है और कैल्शियम आयन बाहर नहीं जाता है तो फिर वहाँ पर रिलैक्सेशन हो जाता है। ठीक, अगर हमारी एक्टिविटी जो है इस तरह की एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है तो कैल्शियम आयन फ्री रहते हैं और कॉन्ट्रैक्शन होता रहता है। ठीक, और इसी थ्योरी को क्या कहा जाता है? स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। समझ में आया? सीधी सीधी सी बात है, जो हमारे फिलामेंट है एक्टिन और मायोसिन, ठीक है, ये एक तरह के बैंड हैं। ठीक, ये एक दूसरे के साथ एक दूसरे के ऊपर रहते हैं। ठीक, तो जो हमारी एटीपी जब प्रोड्यूस होती है तो एनर्जी प्रोड्यूस होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो मायोसिन क्रॉस ब्रिज जो होता है वो मूवमेंट करता है, मायोसिन क्रॉस ब्रिज मूवमेंट करता है, तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में से कैल्शियम आयन निकलते हैं, कैल्शियम आयन निकलते हैं तो कॉन्ट्रैक्शन होता है। और जब एटीपी ख़त्म हो जाती है तो वही जो मायोसिन क्रॉस ब्रिज होते हैं वो बंद हो जाते हैं और हमारा कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्स हो जाता है। और जब तक हमारा कैल्शियम रहेगा तब तक कॉन्ट्रैक्शन रहेगा। और इसी थ्योरी को कहा जाता है स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। ठीक, और इसमें एक चीज़ और होती है, इसमें ये चीज़ है कि जब एटीपी जब हमारी जनरेट हो जाती है, एनर्जी हमारे पास पूरी होती है, तो जो हमारे मसल्स फाइबर होते हैं वो सिकुड़ जाते हैं। ठीक, यानी जो हमारे जो फिलामेंट्स हैं वो सिकुड़ जाते हैं। ठीक, ये प्रोसेस लगातार चलता रहता है। ठीक, इसमें बहुत, इस प्रोसेस में अगर एनर्जी रहेगी तो मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन होगा, एनर्जी नहीं होगी तो कॉन्ट्रैक्शन बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक, थ्रेशोल्ड रहेगा तो मैक्सिमम रेस्पॉन्स दिखेगा और अगर थ्रेशोल्ड नहीं रहेगा तो रेस्पॉन्स नहीं दिखेगा। ठीक, तो जब आप लोग फिजियोलॉजी ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन लिखेंगे तो वो एसिटाइलकोलिन वाला भी लिखना है और स्लाइडिंग वाला भी लिखना है।